आज हम करेंगे class one English NCERT Marigold का unit eight the tiger and the mosquito. Tiger यानी बाघ या शेर और मॉस्किटो यानी मच्छर। तो ये एक स्टोरी है जो एक शेर और मच्छर के बारे में है। तो चलिए स्टोरी पढ़ते हैं। A tiger was dozing under a tree. तो डोजिंग मतलब होता है छोटी सी या हल्की सी नींद लेना। तो एक बार की बात है, एक शेर जो है वो पेड़ के नीचे सो रहा था। A mosquito came buzzing by, और तभी वहाँ पर एक मच्छर आया और आकर उसके पास भुनभुनाने लगा। The tiger said, hey mosquito, go away. तो Tiger ने उससे कहा कि मच्छर यहाँ से चले जाओ। The mosquito said, why should I go away. तो इस पर मच्छर ने कहा, मुझे क्यों जाना चाहिए यहाँ से? I am not afraid of you, मैं तो आपसे नहीं डरता। एफ्रेड मतलब डरना। The tiger was angry. अब तो शेर गुस्सा हो गया था। He hit out with his paw. Paw यानी पंजा। तो जो उसका पंजा है उससे उसने मच्छर पर वार किया। The mosquito flew off, और मच्छर जो था वो वहाँ से उड़ गया। The paw struck his own cheek, और जो पंजा था वो उसके खुद के ही गालों पर पड़ा, जिससे उसे चोट लग गई। The blow scraped his cheek. अब तो उसका गाल जो था वो जख्मी हो गया और उसमें से खून निकलना शुरू हो गया। It began to bleed. Bleed यानी खून निकलना। The mosquito buzzed away. अब मॉस्किटो जो था वो दूर जाकर भुन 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 आवाज़ निकाल रहा था। The tiger struck with his other paw. अब की से Tiger ने वापस अपने दूसरे पंजे से उस पर झपट्टा मारा, उस पर हमला किया। The mosquito flew off. अब मच्छर फिर उड़ गया। This time too he hit himself. और इस बार फिर उसने अपने आप को ही मार लिया। The tiger was helpless. अब जो Tiger था वो काफ़ी ज़्यादा मजबूर हो गया था, क्योंकि वो बार बार मच्छर को मार ही नहीं पा रहा था। The mosquito continued to buzz. Continued यानी जारी रखा और बज माने भुनभुनाना। मच्छर ने अभी भी भुनभुनाना जारी रखा। The tiger got up and quietly walked away. अब जो शेर था वो उठा और वहाँ शांति से वहाँ से जाने लगा। क्यों जाने लगा? क्योंकि वो मजबूर हो गया था, वो कुछ भी कर नहीं पा रहा था, अपने आप को हेल्पलेस फील कर रहा था। The mosquito called out after him. तो मॉस्किटो ने उससे कहा, Don't be so proud my friend, everyone is great in his own way. तो मच्छर ने उसको जाते जाते कहा कि मेरे दोस्त, हमें कभी भी अपने ऊपर घमंड नहीं करना चाहिए। एवरीवन is great, हर कोई अपने आप में अपने तरीके से महान या फिर स्पेशल होता है और हमें कभी भी किसी दूसरे को खुद से कम नहीं समझना चाहिए, चाहे वो छोटा हो या बड़ा। तो ये तो स्टोरी हो गई। चलिए न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। एंग्री, एंग्री होता है गुस्सा करना। ब्लीड करना यानी कभी खून निकलता है चोट से तो उसे कहते हैं ब्लीड करना। ग्रेट यानी महान। हिट करना यानी किसी को मारना। प्राउड करना यानी खुद पर घमंड करना। Let's read. I must not hit anyone. तो हमें कभी किसी को नहीं मारना चाहिए। I am proud to be an Indian. और हमें हमारे भारतीय होने पर गर्व है। Reading is fun. What was the tiger doing when the mosquito came buzzing by? तो फिर जो Tiger था उसने क्या किया जब वहाँ मच्छर आया और भुनभुनाने लगा? Answer, the tiger was dozing under a tree when the mosquito came buzzing by. तो जब मच्छर वहाँ पर आया और भुनभुनाने लगा तो जो Tiger था वो पेड़ के नीचे सो रहा था। Why did the tiger's cheek start to bleed? तो फिर शेर के गालों से खून क्यों निकलना शुरू हो गया? Answer, the tiger's cheek started to bleed because while trying to hit the mosquito the tiger hit himself with his paw. Tiger के चीक से खून निकलना शुरू हो गया क्योंकि जब वो मच्छर को मारने की कोशिश कर रहा था तो उस समय Tiger ने खुद को ही अपने पंजे से मार लिया था। Why did tiger walk away? तो फिर Tiger वहाँ से क्यों चला गया? The tiger walked away because he was helpless. Tiger वहाँ से इसलिए चला गया क्योंकि वो मजबूर था। And could not make the mosquito fly away from him, क्योंकि वो मच्छर को वहाँ से नहीं उड़ा सका। Let's talk. Why did the mosquito say I am not afraid of you? तो मच्छर ने ऐसा क्यों कहा कि मैं तुमसे नहीं डरता? Answer, the mosquito said so because the tiger was behaving as if everyone should be afraid of him. मच्छर ने उससे ऐसा इसलिए कहा क्योंकि Tiger जो है वो ऐसे बिहेव कर रहा था, वो अपना ऐसा स्वभाव दिखा रहा था कि हर किसी को उससे डरना चाहिए।
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है Let's share what do we learn from this story. तो हमने इस कहानी से क्या सीखा? Answer, we learn that everyone is special in his own way. हमने इस कहानी से ये सीखा कि हर कोई अपने तरीके से कुछ ना कुछ स्पेशल होता है, खास होता है। We should never underestimate anyone, और हमें कभी भी किसी को अपने से कम नहीं समझना चाहिए। Next, describe the lion and the tiger. How are they different from each other? तो लॉयन और Tiger को डिस्क्राइब करिए, उनके बारे में बताइए और किस प्रकार से वो एक दूसरे से अलग हैं ये भी बताइए। तो पहला है lion. The lion is a lazy animal. Lion जो है आलसी होता है। The tiger is very active animal, और जो Tiger है वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होता है। Lion is brown in colour. Lion भूरे रंग का होता है। Tiger is mostly yellow in colour, और Tiger जो है वो ज़्यादातर पीले रंग का होता है। Lion can not climb the tree, और लॉयन जो है वो पेड़ पर नहीं चढ़ सकता। Tiger can easily climb a tree, लेकिन Tiger जो है वो आसानी से पेड़ पर चढ़ सकता है। तो ये लेसन फिनिश हो गया, इसके क्वेश्चन आंसर्स हो गए। आपको कैसे लगे? अगर पसंद आए तो लाइक का बटन दबाइएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा। Thank you. पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।